हेलो एवरीवन, सो आपको तो पता ही होगा कि हमारे इस चैनल के ऊपर हम एक सीरीज़ चला रहे हैं। ये एक एजुकेशनल सीरीज़ है जहाँ पे आप Photography और वीडियोग्राफी काफ़ी बेहतरीन ढंग से टेक्निकली प्रैक्टिकली सीख सकते हैं। इस चैनल के ऊपर हम लोग ने ये काफ़ी सारे एपिसोड्स अपलोड किए हैं एंड अभी फ़िलहाल हम Gimbal के ऊपर बात कर रहे हैं। इसके पहले के दो एपिसोड में हम लोग ने काफ़ी प्रैक्टिकली एक लोकेशन पे जाके आपको Gimbal के मोड्स, Gimbal को कैसे चलाना है उस सब के बारे में सिखाया था। Gimbal को बैलेंस कैसे करना है वो भी सिखाया था। पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आज हम डिस्कस करेंगे और वो ये है कि कौन सा Gimbal खरीदना चाहिए। Gimbal चलाना सीख जाओगे, Gimbal को बैलेंस करना सीख लोगे, वो सारा काम करना शुरू कर दोगे, पर जब हम मार्केट में जाते हैं बहुत सारे गिम्बल्स मार्केट में अवेलेबल है, हमारे लिए कौन सा अच्छा है? आप मुझे कहोगे, मैं स्टोर वाले को पूछूंगा कि हमारे लिए कौन सा अच्छा Gimbal है, ये मेरा पर्पस है, तुम मुझे बताओ। अगर मुझे आपको बताना हो कि आप कैसे डिटरमाइन करोगे कि कौन सा Gimbal आपके लिए अच्छा है, आप कहोगे आप स्टोर वाले को पूछोगे, स्टोर वाले को बताएगा ठीक है ये वाला Gimbal है, ये आपके लिए अच्छा है वगैरह, आप ले लोगे। ऐसे आप कर सकते हो, पर एक्चुअल में कैसे करना है, कौन से पॉइंट्स को डिटरमाइन करना चाहिए, वो आज हम जानेंगे। जब भी आप Gimbal को Purchase करते हैं, सबसे पहली चीज़ Gimbal का पे लोड कैपेसिटी। कोई भी Gimbal मार्केट में अवेलेबल होने वाला हर Gimbal आपके लिए सही नहीं होता है। जितना हमारा Gimbal महंगा होगा वो हमारे लिए अच्छा है। मतलब अगर पचहत्तर हज़ार का Gimbal मिल रहा है वो ले लो, भले पच्चीस हज़ार में काम हो रहा है, ये भी गलत स्ट्रैटेजी है। हर एक Gimbal का पे लोड कैपेसिटी होता है, मतलब एक Gimbal कितना camera का वज़न झेल सकता है। आपको ये देखना है आपके camera का वज़न कितना है, क्या वो एक किलो का है, 500 ग्राम का है, डेढ़ किलो का है, ढाई किलो का है, कैसे पता चलेगा? आपको जो है camera के स्पेसिफिकेशन में जाना है। स्पेसिफिकेशन में जाके वहाँ पे आपको जो है camera का वेट लिखा हुआ रहेगा, वो आप लिखिए। फिर आप कौन से कौन से लेंसेज अपने Gimbal के ऊपर लगाने वाले हैं, क्या आप सिक्सटीन एम एम का लाइट वेट लेंस लेने वाले हैं या आप चौबीस एक सौ पाँच का लेंस लेने वाले हैं, डिपेंड करता है। क्या आप एटी फाइव एम एम का लेंस लेने वाले हैं या सत्तर दो सौ का लेंस लेने वाले हैं। कोई भी लेंस आप लगा सकते हो। आप आपके Gimbal में जब आप शॉट लेते हो तो वाइड एंगल के शॉट्स लेते हो, टेली शॉट्स लेते हो, ये सारी चीज़ें आपको पहले सोचनी है। ज़्यादातर जो हम लोग गिम्बल्स यूज़ करते हैं उसमें हम लोग वाइड एंगल के डेकोरेशन के शॉट्स वगैरह ही लेना प्रेफर करते हैं। तो उसके लिए जो हम लोग लेंस यूज़ करते हैं वो sixteen M M, thirty five M M, sixteen thirty five, twenty four one nought five, ये सारे लेंसेज प्रेफर्ड होते हैं जो हम काम करते हैं। फिर आपकी शूटिंग स्टाइल के ऊपर है कि आपकी शूटिंग स्टाइल के हिसाब से कौन से लेंसेज आप प्रेफर करोगे।
ये सारे लेंसेज तो है ही। अभी जब आप Gimbal खरीदने जाते हैं तो आपको देखना है कि ये लेंस का कितना वेट है। थर्टी फाइव एम एम के लेंस का कितना वेट है, सत्तर दो सौ अगर आप यूज़ करने वाले हो तो उसका लेंस का वेट कितना है, ये सारी चीज़ें आपको देखनी है। और फिर उस लेंस का वेट, camera का वज़न जो है उसका वेट, और अगर क्या आप मॉनिटर या फिर कोई लाइट ये सारी चीज़ें आप लगाने वाले हो तो उसका कितना वज़न है। ये सारे वज़न को अगर मैं कैलकुलेट करूं कि भाई चलो एक किलो का हमारा camera है, एक किलो का हमारा लेंस है और बाकी सारी चीज़ें चलो 500 ग्राम की हो गई, तो हो गया हमारा ढाई किलो। तो ये ढाई किलो का हमारा camera, लेंस, लाइट, मॉनिटर ये सारी चीज़ें हैं। अब मुझे चाहिए ऐसा Gimbal जो एटलीस्ट तीन किलो तक का पेलोड कैपेसिटी वाला हो। अगर मुझे आपको बताना हो जैसे D J I R S three mini, फिर ज़्यून विबल थ्री ई लाइट, अगर आप देखोगे तो इसकी पेलोड कैपेसिटी ढाई से तीन किलो की है। तो ये जो ढाई से तीन किलो की पेलोड कैपेसिटी है तो वो हमारे इसमें दायरे में बैठता है कि चलो भाई मेरा ये ढाई किलो का जो camera है, जो मॉनिटर वगैरह है, ये इसके ऊपर लग जाएगा, ठीक है। अगर आपका जो पूरा है जैसे कि camera डेढ़ किलो का है, लेंस भी दो किलो का है, तो साढ़े चार पाँच किलो की अगर आप चीज़ लगा रहे हो तो फिर आपको ये वाले Gimbal काम के नहीं है। फिर आप ज़्यून का क्रेन फोर लोगे, D J I R S three pro लोगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती है। जब आप Gimbal खरीदने जाते हो तो Gimbal में लिखा होता है पेलोड। पेलोड मतलब कितना लोड ये आपका Gimbal ले पाएगा। पहले आपको ये देखना है कि आपके camera का कितना वज़न है, लेंसेज का कितना वज़न है, ये सारा वज़न आप माइंड में रखिए। उसके बेसिस पे आप जब Gimbal खरीदने जाए तो Gimbal का पेलोड कैपेसिटी चेक करिए। फर्स्ट पॉइंट, ये सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। अब इसके बाद आता है सेकेंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट कि Gimbal का वज़न कितना है। यहाँ पे हम सब फोटोग्राफर, सिनेमाटोग्राफर कोई बॉडी बिल्डर्स नहीं है, ठीक है। वैसे जो लोग की अच्छी बॉडी होती है, जो अच्छा खासा जिम विम कर लेते हैं, उनके लिए ये सारी चीज़ों को उठाना काफ़ी ईजी हो जाता है। जो लोग नहीं करते, आपको ये भी कंसिडर करना है कि Gimbal का खुद का वज़न कितना है। कोई कोई Gimbal सिर्फ 800 ग्राम के है, कोई कोई Gimbal खुद डेढ़ किलो के है। तो वो Gimbal प्लस आपका camera, ये सारी चीज़ें चार पाँच किलो की अगर हो गई तो आप समझिए हमको चार से पाँच घंटे Gimbal के साथ एक शादी में काम करना होता है। हम थक जाएंगे, हम इतना झेल नहीं पाएंगे। काफ़ी बार हमारा camera लाइट वेट होता है, पर हमें किसी ने कहा था कि भाई हम हैवी Gimbal लेते हैं, सबसे महंगा Gimbal ले लेते हैं, ऐसे करके आपने हैवी वेट वाला Gimbal ले लिया। इससे क्या होगा कि आपने एक हैवी वेट Gimbal लेकर लाइट वेट चीज़ उसके ऊपर लगाई और खाली फुकट का आपका वेट बढ़ा दिया, और जिसकी वजह से आपको पूरा दिन अनकंफर्टेबल फील हो रहा है।
एक शॉट लेके तुम रख तो नहीं देने वाले हो, तुम तो पूरा दिन शॉट लेने वाले हो। तो ये एक समझना है कि भाई Gimbal का खुद का वज़न कितना है। काफ़ी सारे गिम्बल्स जो है उसकी जो बॉडी जिससे बनती है, वो अगर वो कार्बन फाइबर बॉडी है तो ज़्यादा लाइट वेट होगा, अगर वो मेटल बॉडी है, कौन से मेटल की बनी है, तो वो ज़्यादा हैवी होगा। तो ये देखना है कि खुद Gimbal का वज़न कितना है। ये हो गया सेकेंड पॉइंट। तीसरा पॉइंट होता है Gimbal साइज़। जब भी हम Gimbal की साइज़ के बारे में बात करते हैं, काफ़ी सारे गिम्बल्स काफ़ी बड़े होते हैं। तो क्या हमारे पास हमारे लगेज में ऐसी कैपेसिटी है जहाँ पे ये Gimbal फिट इन आ सके? काफ़ी सारे जो गिम्बल्स होते हैं उसकी साइज़ काफ़ी छोटी होती है, ए फोर साइज़ के पेपर जितनी छोटी होती है। अगर ऐसा है तो हमारे लगेज में वो आराम से बैठ जाएगा। तो हमें ये देखना है कि हमारे पास असिस्टेंट्स कितने हैं, कितने लोग हमारी टीम में हैं, उस हिसाब से Gimbal की साइज़ भी मैटर करती है। लंबा या बड़ा Gimbal होगा तो आपको एक जो है बड़ी बैग लगेगी और एक असिस्टेंट लगेगा। छोटा Gimbal होगा और छोटा काम करने के लिए होगा तो आपके आराम से आपकी बैग में वो फिट इन हो जाएगा। अभी चौथा पॉइंट आता है कि ये जो Gimbal है उसमें कौन से कौन से मोड्स दिए गए हैं। अगर आप हमारा इसके पहले का वीडियो चेक करोगे, इसमें हम लोगों ने सारे गिम्बल्स के मोड आपको दिखाए हैं। देखिए हर एक अलग-अलग कंपनी के अलग-अलग नाम होंगे, ठीक है, पर usually pan follow, follow mode और लॉक मोड, ये तीन मोड सारे गिम्बल्स में आ चुका है। इसके बाद एडिशनल हमें कौन से कौन से मोड्स मिल रहे हैं, मतलब वो 360 डिग्री वाला जो वर्टेक्स मोड है वो मिल रहा है कि नहीं, पोर्ट्रेट के लिए पोर्ट्रेट शूटिंग करने के लिए हमें कुछ मिल रहा है कि नहीं, कौन से कौन से नए नए मोड्स आए हैं। ज़्यादा मोड्स होने से, अलग-अलग मोड्स होने से हमारी जो शूटिंग स्टाइल है उसमें फ़र्क पड़ जाता है। आज आप सिर्फ तीन मोड्स यूज़ करके Gimbal चला रहे हो और शॉट्स ले रहे हो। अगर मैं आपको और तीन और चार और दस मोड्स दे दूँ तो आपके लिए जो एक क्रिएटिव थिंकिंग थी कि भाई अभी तक मैं ऐसा ही शूट करता था, क्योंकि मेरे Gimbal के अंदर ऐसा मोड है जिसकी वजह से मैं और भी अलग इंटरेस्टिंग शॉट्स ले सकता या ले सकती हूँ। तो ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद आता है कि आज के ज़माने में जहाँ पे क्लाइंट्स को रील्स चाहिए होती है, तो क्या हम इस जो Gimbal है उसमें रील्स शूट कर पाएंगे कि नहीं। देखिए हॉरिजॉन्टल अगर आप आपका camera लगाते हो ऐसे आड़ा, जो हम लोग सिक्सटीन बाई नाइन का रेशियो वाला जो हम लोग शूटिंग लेते हैं, वो सारे सारे गिम्बल्स कर लेते हैं। और काफ़ी सारे गिम्बल्स में हमें आज रील्स भी शूट करनी होती है। अगर आपको कोई कमर्शियल शूट आ गया, कोई ब्राइड का शूट आ गया, वो जो कपड़े जो होती है, जो you know fashion wear का कपड़ा रहता है उसका शूट आ गया, फैशन शूट आ गया, या फिर आपको सिर्फ रील्स बनाने के लिए शादी में बुलाया है, ऐसी भी आज, आजकल डिमांड्स है। क्लाइंट को रील्स में ज़्यादा इंटरेस्ट है तो बीच बीच में आप रील्स ले रहे हो, तो ये सारी चीज़ जो है वो मायने रखती है कि आपको रील्स का मोड होना आज के Gimbal में बहुत ज़रूरी है।
अगर आपको कहूँ आज सबको सिनेमैटिक रील्स चाहिए होती है, तो आपको ये भी चेक करना है कि इस Gimbal में रील्स का मोड दिया गया है कि नहीं दिया गया है। वो जो बेस प्लेट जो आज हमारी हॉरिजॉन्टल लगती है वो हमारी वर्टिकली वो रील की लग जाएगी कि नहीं लगेगी। इसके बाद आता है ब्लूटूथ कनेक्शन। देखिए, काफ़ी सारे बार पहले ऐसा होता था कि हम जब भी हमारा Gimbal यूज़ करते थे तो वर्टेक्स मोड या 360 डिग्री मोड लेने के लिए या रिकॉर्डिंग का बटन दबाने के लिए या शूटिंग करने के लिए, कुछ भी करने के लिए हमें जो है Gimbal को camera के साथ वायर से कनेक्ट करना पड़ता था। काफ़ी सारे बार हमको वो वायर जो है बहुत बीच में आता था और हमको जो है अटकता था। तो इसके वजह से आजकल के ज़माने में जो भी गिम्बल्स आए हैं उसमें ब्लूटूथ कैपेसिटी वाले Gimbal आ चुके हैं। मतलब आप आपके camera के अंदर ब्लूटूथ ऑन करिए, Gimbal का भी ब्लूटूथ ऑन करिए और दोनों को वायरलेसली आप कनेक्ट कर सकते हैं। सो इसके वजह से आप जो है हैंड्स फ्री, वायर फ्री काम कर पाओगे। बारी बारी जो वायर बीच में आता था उसका झिक-झिक निकल जाना चाहिए। तो आपको ये भी देखना है कि क्या इसके अंदर ब्लूटूथ कैपेसिटी दी गई है या नहीं दी गई है। इसके बाद आता है कि भाई कौन सी Gimbal कौन सी कंपनी का ले। ये सारे जितने मैंने आपको पॉइंट्स बताए ये सब कुछ एग्जीबिशन में होता है। आपके वहाँ पे I am sure exhibitions होते हैं, अगर नहीं होते हैं तो आप एग्जीबिशन में जाना सीखिए। हर जगह पे हर जगह पे कंपनी पहुँच जाती है। जो भी रेप्यूटेड कंपनीज है अपने Gimbal को दर्शाने के लिए, समझाने के लिए और कौन से नए प्रोडक्ट Gimbal में आए हैं वो सब दिखाने के लिए एग्जीबिशंस में वो लोग स्टॉल्स लगा देते हैं। तो आपको खास करके वहाँ जाके Gimbal को हाथ में लेके ये सारे पॉइंटर्स जो मैंने पहले बोले वो सबको चेकआउट करना है, ठीक है। इसके बाद एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भाई कौन सी कंपनी का Gimbal है। बहुत ही लिमिटेड कंपनियां मार्केट में है, सच बताऊं तो। पहला तो DJI है, ज़्यून है, फिर फ्यूटेक है, मोजा है। मेरे को तो गिन के अभी चार माइंड में आ रहा है कि भाई ये चार कंपनी है, होगी और भी कुछ कंपनियां होगी, पर मैंने ज़्यादा Gimbal ब्रांड्स देखे है नहीं। गिन चुन के ये चार पांच ब्रांड्स ही है जो लोग आजकल यूज़ कर रहे हैं। तो आपको अभी क्या करना है, ये चार पांच स्टॉल में ही जो जाना है, फ्यूटेक में जाओ, मोजा में जाओ, ज़्यून में जाओ, DJI में जाओ, वहाँ पे जाके ये सारे पॉइंट जो मैंने आपको बताए उस हिसाब से आपको गिम्बल्स को देखना है। जब आप देखते हो, आप ये सारे फीचर्स तो देखोगे, फिर नया एक पॉइंट आ जाता है कि भाई हाथ में ही आपको कितना कंफर्ट और ग्रिप देता है। कोई भी Gimbal आप खरीदने जाओ उसमें आपको एक ग्रिप होनी चाहिए। जब भी आप हाथ में camera पकड़ते हो या वो Gimbal पकड़ते हो आपको ग्रिप बैठनी चाहिए। आपको आपका व्रिस्ट भी यहाँ से वहाँ करना है, आपका हाथ भी ऐसे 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 करना है, उसको सात सात आठ आठ घंटा यूज़ करना है, तो आपको अनकंफर्टेबल Gimbal नहीं होना चाहिए। आजकल व्रिस्ट के अलग अलग टूल्स भी आते हैं, मतलब व्रिस्ट को सपोर्ट के लिए भी टूल्स आते हैं, हैंड सपोर्ट के लिए भी टूल्स आते हैं जो Gimbal के साथ आते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी है कि आपको कॉम्बो में कौन सी कौन सी चीज़ें उसमें अवेलेबल कर दी गई है। ये आपने हाथ में कंफर्ट ले लिया, भाई Gimbal का ब्रांड है, ये चार पांच ब्रांड में से आपने हाथ में कंफर्ट चेक किया। इसके बाद मेन चीज़ बजट।
कितने का Gimbal है। आजकल जितनी भी ब्रांड्स है ये सारी बजट पे खेलती है। चलो भाई DJI का एक जो है आर एस थ्री प्रो पचहत्तर हज़ार के कुछ अंदर है। अगर आप क्रेन फोर लेते हो कि पचास हज़ार के अंदर है। कोई फ्यूटेक का ब्रांड होगा वो पैंतीस हज़ार या चालीस हज़ार का आपको Gimbal पड़ेगा। आपको ऐसे देखना है। फिर आता है कंफर्ट बैठ गया, फिर आता है हमारे पैसा और पैसे का बजट। कोई भी ब्रांड आपको ख़राब माल नहीं बेच रही, ये तो अपना माइंड क्लियर रखो कि अच्छा ये ब्रांड अच्छा बेच रही है, वो ब्रांड बुरा बेच रही है, ऐसा कुछ नहीं होता। हर ब्रांड अपने हिसाब से, अपने पैसे के बजट के हिसाब से, फीचर्स के हिसाब से आपको एक प्रोडक्ट दिया जाता है। आपको सब कुछ चेक करना है, जो मैंने सारे पॉइंटर्स बताए, बजट को चेक करना है कि भाई इतने में पड़ रहा है। और फिर मेन बात, सर्विस सेंटर्स और वारंटी गारंटी देखनी है। आपने Gimbal खरीद लिया, आप उसको नहीं नहीं तो तकरीबन तीन साल तक यूज़ करोगे। अब जो ये Gimbal आप यूज़ कर रहे हो उसमें आपका कभी Gimbal टूटेगा, बिगड़ेगा, फूटेगा, ये सारी चीज़ें भी होगी, आपको भी पता है। काफ़ी बार आपका Gimbal का बैटरी उड़ गया, काफ़ी बार आपका Gimbal कहीं पे रखा था तो कहीं पे कुछ तो टूट गया, ये सारी चीज़ें होती है। अभी आपको ये देखना है कि वो जो ब्रांड है, फॉर एग्जांपल DJI है, तो DJI का सर्विस सेंटर आपके एरिया में कहाँ पर अवेलेबल है। अगर ज़्यून का ले रहे हो तो वो आपको कितना वारंटी और गारंटी दे रहा है। अच्छा, कहाँ से, डीलर से ले रहे हो, डिस्ट्रीब्यूटर से ले रहे हो, तो वो आपका सर्विस कितने जल्दी दे पाएगा, ये सारी चीज़ें। अच्छा, आपके एरिया में कोई भी सर्विस सेंटर नहीं है तो कहाँ पे कितना नज़दीक में है, वारंटी गारंटी कितनी मिल रही है, ये सारी चीज़ें भी कंसिडर होती है। क्या वो आपको, आपका Gimbal अगर बिगड़ जाता है तो आपको वो Gimbal रिप्लेस करके देंगे या फिर रिपेयर करके देंगे, और कौन से पैरामीटर्स पे वो आपको रिपेयर करके देंगे। फॉर एग्जांपल, अगर आप कहो कि मैंने तो अपना Gimbal पूरा पानी में डाल दिया, पानी में पूरा भीग गया, तो क्या वो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे? अगर आप कहो कि मेरा Gimbal टूट गया तो कैसे, कहाँ से टूटा वो होगा, या तो Gimbal अपने आप ही बिगड़ गया उसकी वो गारंटी ले रहे हैं। आपको वो चीज़ पता होनी चाहिए कि कोई भी ब्रांड आपको कितना वारंटी, गारंटी और क्या-क्या service centre, after sale service क्या-क्या दे रही है। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद का एक पॉइंट होता है कि भाई छोटी-छोटी चीज़ें, जैसे Gimbal तो लिया है तो Gimbal सिंगल ले रहे हो, आपको कॉम्बो में Gimbal मिल रहा है तो वो कितने में पड़ रहा है, कितना बजट बैठ रहा है। अच्छा, Gimbal में आपको Gimbal की बैग साथ में आ रही है। आजकल काफ़ी सारे Gimbal ब्रांड्स बैग्स नहीं देते हैं, तो वो भी आपको तीन चार हज़ार का खर्चा एक्स्ट्रा है, मतलब Gimbal का बैग लेने का दो तीन हज़ार जो भी होती है, तो Gimbal का बैग आपको मिलेगा या आपको एक्स्ट्रा एडिशनल ख़रीदना है, वो भी आपको चेकआउट करना चाहिए। और सबसे मेन बात, ये सारी चीज़ें ठीक है, पर बैटरी पावर कितना है।
Gimbal एक इलेक्ट्रॉनिक मीडियम है, ना ही कि मैकेनिकल। ये पूरा इलेक्ट्रॉनिकली चलता है, बराबर। तो आपका जो ये बैटरी है वो कितने घंटे के लिए चलेगा, क्या आपको एक्स्ट्रा बैटरी का ज़रूरत पड़ेगा? अगर आपको कोई Gimbal वाला ऐसा बोले कि भाई चार घंटा हमारा Gimbal चलने वाला है, तो आप कहोगे ठीक है भाई चार घंटे में मेरा हो जाएगा। पर अगर आपको कोई कहे कि भाई दो घंटे में बैटरी डाउन हो जाएगी, तो आप कहोगे ही ना कि भाई ठीक है चलो मेरे को और एक बैटरी पावर लेना पड़ेगा। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। और उससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि क्या Gimbal में लॉकिंग सिस्टम दी गई है। आजकल के ज़माने में मैंने देखा है कि D J I R S three और आर एस थ्री प्रो में लॉकिंग सिस्टम है। काफ़ी सारे ब्रांड्स लॉकिंग सिस्टम दे रहे हैं। इसका मतलब है कि पहले जो Gimbal हमारा हिलता डुलता था, मतलब आपने जो है लॉक किया हुआ है पर फिर भी उसकी बेस प्लेट ऐसे हिलती रहती थी, वो अब नहीं होता है। लॉकिंग सिस्टम होने की वजह से वो एकदम अटक जाता है, वो वहीं के वहीं स्टेबल हो जाता है, जिसकी वजह से उसको अनफोल्ड और फोल्ड करना काफ़ी आसान हो जाता है। ये सारे छोटे मोटे एडिशनल फीचर्स हैं जो ब्रांड्स आपको देते हैं, तो ये भी आपको कंसिडर करना है। तो ये एक पूरा आपको YouTube वीडियो जो आप मैंने समझाया, ये पूरा Gimbal कौन से ब्रांड का, कितने का और कैसा और कौन से पैरामीटर्स पे आपको Gimbal खरीदना चाहिए। आई होप आपको ये पूरा वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा हो। आज का ये जो वीडियो है, टू बी ऑनेस्ट, ये हमारे इतने सालों की मार्केट सर्चिंग है। हम खुद भी जब Gimbal खरीदने जाते हैं हम ये सारे पॉइंट्स को कंसिडर करते हैं और यही चीज़ मैंने आज आपके साथ शेयर की है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाले समय में जो आपके आने की videos होंगे उसमें भी ऐसे ही Educational Videos होंगे। So stay tuned. Thank you so much. See you soon.